दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो कि ऑयल मार्केटिंग कंपनी है और ऑयल मार्केटिंग और एक जो रिफाइनरी है उसके ऊपर काम करती है, जिसका नाम है BPCL, Bharat petroleum corporation limited. और इसका क्या स्ट्रैटेजी होने वाला है, इसका जो प्राइस रेंज क्या है, ये इन्वेस्टमेंट करने लायक है कि नहीं, उसके बाद इसका mid term long term target क्या होने वाला है और शॉर्ट टर्म में क्या चाल दिखाने वाली है, एक एक करके डिस्कशन करेंगे। तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा सो that आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन सही से मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपके साथ बोलूँगा कि जो हम लोग का पिछले वाला जो वीडियो है ऑयल मार्केटिंग कंपनी के ऊपर बहुत सारा डिटेल मैं वहाँ पे डिस्कस किया हुआ हूँ और वहाँ पे रिपीट नहीं करूँगा। आप लोग ऑयल इंडिया लिमिटेड का वीडियो जाके देख सकते हो, सो that आपको वहाँ पे एक अच्छा खासा ओवरव्यू आ जाएगा ऑयल मार्केटिंग कंपनी के ऊपर। तो यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से भारत पेट्रोलियम आप लोग को दिख जाएगा 85,469 करोड़ का कंपनी, जो कि लार्ज कैप कंपनी है, राइट। और यहाँ पे अगर आरओसी आप लोग देखोगे दैट इज 8.20% पे, राइट। और यहाँ पे पीयर्स कंपैरिजन अगर आप लोग करोगे तो यहाँ पे रिफाइनरी के ऊपर ही किया हुआ है, रिलायंस इंडस्ट्रीज भी इसमें आप लोग का शामिल है। तो इसके हिसाब से यहाँ पे आरओसी अगर देखा जाए तो सबसे हाईएस्ट आपका BPCL का ही दिखेगा ऑन एन एवरेज पाँच साल का अगर आरओसी के ऊपर बात किया जाए। लेकिन अभी के जो 8.20, इसका मतलब है कि जो अभी का आरओसी है उसका फाइव इयर्स का आरओसी के नीचे काम कर रहा है, फाइव इयर्स का आरओसी का ऑन एन एवरेज के नीचे काम कर रहा है, तो ये थोड़ा दिक्कत की बात हो सकती है, बिल्कुल है। और यहाँ पे अगर बाकी पी के ऊपर बात किया जाए देन आईओसीएल और एचपीसीएल के हिसाब से ये थोड़ा सा ओवर वैल्यूएशन पे ये ट्रेड कर रहा है और उसके सबसे हाईएस्ट ओवर जो वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज में, राइट। तो इसके हिसाब से देखा जाए तो थोड़ा सा महंगा भी इसका वैल्यूएशन है और इसका जो आरओसी है सबसे हाईएस्ट तो था, बट अभी के लिए जो आरओसी है वो ऑन एन एवरेज के नीचे काम कर रहा है। और यहाँ पे अगर डेट के ऊपर बात किया जाए तो आपको दिखेगा लगभग पचास हज़ार करोड़ का डेट, forty nine thousand two hundred sixty six crore का डेट, जो कि डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है वन पॉइंट टू थ्री। इसका मतलब है कि हम लोग का जो थ्रेशोल्ड है वन, उसे काफ़ी ज़्यादा है, ट्वेंटी थ्री परसेंट ज़्यादा है। और यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो इतना ज़्यादा होने से हम लोग के लिए Long term investment बिल्कुल भी स्ट्रैटेजी नहीं बनाना चाहिए, ये हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए। लेकिन इसका जो डिविडेंड यील्ड है 4.19%, बहुत अच्छा डिविडेंड यील्ड है, बट स्टिल अगर यहाँ पे आप लोग का जब तक यहाँ पे ग्रोथ स्टोरी नज़र नहीं आएगा for for the short term, तो हम लोग को डिविडेंड के हिसाब से यहाँ पे भी कोई डिविडेंड को देख के यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए।
तो यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग आप लोग को दिख जाएगा 53 परसेंट और यहाँ पे प्लेस परसेंट कंप्लीटली जीरो है। तो स्टेक होल्डिंग के मामले में हम लोग को कोई भी डिस्कशन की पार्ट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे तीन साल का कैश फ्लो देखा जाए, फ्री कैश फ्लो, वो आप लोग को दिख जाएगा माइनस बारह सौ उनचास करोड़ का और लास्ट पाँच साल में दिख जाएगा माइनस सेवन वन एट करोड़ का। इसका मतलब है कि आप लोग को जो BPCL है, भारत पेट्रोलियम लिमिटेड है, यहाँ पे कोई भी, यहाँ पे आप लोग बोल सकते हो कि कैश जनरेट नहीं हो रहा है। कैपिटल इंटेंसिव सेक्टर है तो यहाँ पे खाली कैपिटल बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयड होता है, फिर वहाँ पे जो रिटर्न निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे इस कंपनी का जो रेट है, इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है, क्रूड ऑयल का हम लोग का बोल सकते हो कि उसका जो प्राइस है उसके ऊपर डिपेंड करता है, जो कि एक इंटरनेशनल मार्केट से तय होता है। कोई भी चीज़ अगर हम लोग का, हम लोग के द्वारा प्राइस रेंज यहाँ पे डिसाइड नहीं हो पाता है, जो भी कमोडिटी होता है, तो कमोडिटी बेस्ड बेस्ड बिजनेस में जो कंपनी के पास थोड़ा सा ऑथोरिटी कम रहता है, थोड़ा सा प्राइसिंग पावर कम रहती है, राइट। तो यहाँ पे रिजर्व्स के ऊपर बात करें थर्टी एट थाउजेंड का एक रिजर्व्स है जो कि उसको अच्छा खासा बैकअप देने के लिए सही है। और प्रॉफिट लॉस के ऊपर बात किया जाए तो आपको नेट प्रॉफिट में कंटिन्यूसली ग्रोइंग प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा अप टू 2018, 2018 मार्च तक यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि एक अच्छा खासा आप लोग को जो कंटिन्यूसली ग्रोइंग प्रॉफिट। उसके बाद अच्छा खासा घटा हुआ है जो कि 7,802 करोड़ का यहाँ पे घट के 2019 तक आया था, तो यहाँ पे दो हज़ार बीस में भी घट के ये 3,055 करोड़ तक आ गया था। तो यहाँ पे डाउनग्रेड भी शुरू हो गया, आप लोग देख सकते हो। लेकिन एक थोड़ा सा राहत की बात क्या है कि लास्ट जो 12 महीने के ऊपर अगर हम लोग बात करें, मतलब अभी का जो अक्टूबर नवंबर चल रहा है, तो अक्टूबर टू अक्टूबर 2019 टू अक्टूबर 2020 तक अगर बात करें तो 4,227 करोड़ का एक नेट प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा, जो कि मार्च 2020 से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो ये एक अच्छी बात है, एक हज़ार बारह सौ करोड़ का ज़्यादा प्रॉफिट वहाँ पे कंपनी का जो यहाँ पे नेट में शो कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे एक उम्मीद नज़र आ रहा है। तो शॉर्ट टर्म में क्या टारगेट होने वाला है, मैं इसके इसको डिस्कस करने के लिए मैं आपको लेना चाहूँगा फाइव एट थर्टीन का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का चार्ट है। तो यहाँ पे आप लोग एक छोटा सा गिरावट दिखेगा, यहाँ पे अच्छा खासा जो मूवमेंट दिखाया हुआ है अभी भी कंटिन्यू है। और यहाँ पे आप लोग देखोगे कि जो इंटेंसिटी है, इस इंटेंसिटी भी अपने पास कायम रखा हुआ है। तो छोटा सा गिरावट एक नज़र आया हुआ है, तो छोटा सा गिरावट के बाद ये अपना जो कंटिन्यूटी, अपना जो बुलिश ट्रेंड है ये कंटिन्यू जरूर रखेगा। हो सकता है तो थोड़ा सा गिरावट मतलब आप लोग को 385 तक यहाँ पे आ सकता है, बहुत कम चांस है बट स्टिल 385 तक यहाँ पे आ सकता है। उसके बाद ये अपना जो जो ट्रेंड है ये कंटिन्यू रख सकता है। और वन वीक के ऊपर बात किया जाए, यहाँ पे जो गिरावट हुआ था उसके वहाँ पे ब्रेक आया हुआ है, ब्रेक के बाद यहाँ पे कॉर्नर भी प्रोड्यूस हुआ है और उसके बाद यहाँ पे एक अच्छा खासा उछाल दिखाने के लिए नज़र में आ रहा है। तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा जो इंटेंसिटी नज़र जब तक आ जाएगा तब तक आप लोग उतना ज़्यादा कंफर्म हो जाओगे कि इसका मिड टर्म का जो टारगेट है वो बुलिश है, राइट। और यहाँ पे मैं वन मंथ के हिसाब से बात करूँगा तो छोटा सा कंसल्टेशन है। यहाँ से अगर आप लोग देखोगे मार्च से यहाँ पे वन मंथ के हिसाब से तो छोटा ही है, तो यहाँ पे बहुत अच्छा खासा कंसल्टेशन हुआ है। इसका जब भी ब्रेकआउट होगा, इस जो बॉक्स का जब भी ब्रेकआउट होगा अच्छा खासा होगा, जो कि हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि यहाँ पे ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होने वाला है। उसका रीजन मैं आपको बताऊंगा आगे। तो मैं आपको लेना चाहूँगा अभी हम लोग का जो मल्टीबैगर पैटर्न है, मल्टीबैगर पैटर्न के हिसाब से ये क्या शो कर रहा है। तो यहाँ पे जो रिवर्स ट्रायंगल बना हुआ था उतना ज़्यादा शार्पनेस के साथ नहीं बना हुआ था, आप लोग देख ही पा रहे हो, तो इसको रेस्पॉन्ड उतना अच्छा नहीं किया। लेकिन यहाँ पे जो बना था रिवर्स ट्रायंगल, यहाँ पे मैं अगर थोड़ा सा जूम कर दूँ तो यहाँ पे जो रिवर्स ट्रायंगल बना था ये तो शार्पनेस के साथ बना हुआ था और यहाँ पे तो रेस्पॉन्ड करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे भी रेस्पॉन्ड नहीं हुआ था, बैड लक। ओके, तो यहाँ पे और एक बार रिवर्स ट्रायंगल बना, लेकिन शार्पनेस के साथ नहीं बना हुआ है वो, इसको इसीलिए यहाँ पे रेस्पॉन्ड नहीं हुआ है। तो यहाँ पे जो फोर्थ बन रहा है अभी के टाइम पे जो रिवर्स ट्रायंगल बन रहा है, अगर भी पूरा मल्टीबैगर भी नहीं बनेगा, लेकिन यहाँ पे एक उछाल दिखेगा जब भी यहाँ पे क्रॉसओवर हो जाएगा। तो क्रॉसओवर के लिए यहाँ पे 384 को आप लोग को वेट करना पड़ेगा। 384 का लेवल तो यहाँ पे पार्क हो चुका है, तो यहाँ पे थोड़ा सा और ऊपर जाके वहाँ पे सस्टेन जब तक करेगा यहाँ पे क्रॉसओवर अच्छा खासा देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसको क्रॉसओवर के बाद यहाँ पे अच्छा खासा उछाल दिखेगा, उस उछाल में आप लोग का अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं फॉर द मिड टर्म में, करेक्ट। तो यहाँ पे मैं जो आप लोग को जो रेंज में बता दिया था, जैसे कि 384, 378 के आसपास का यहाँ पे थोड़ा सा गिरावट के बाद 370 के 378 के आसपास, उसके बाद यहाँ पे बहुत अच्छा खासा उछाल दिखा सकता है। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा जो कि हम लोग का सबसे रिलायबल पैटर्न होता है कैंडलस्टिक पैटर्न, तो उसके हिसाब से आप लोग को दिखेगा एक ऊपर की तरफ, राइट। यहाँ पे मैं थोड़ा एक्सपांड कर लेता हूँ। यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे एक gap up gap down opening था, राइट। ये गैप डाउन को भरने के लिए कभी ना कभी आएगा और ये टाइम अभी बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे अगर शॉर्ट टर्म टारगेट की बात करोगे तो 450 का टारगेट यहाँ पे दिख रहा है आज पर द गैप डाउन ओपनिंग। तो इस गैप डाउन को आप लोग अगर रिस्पॉन्ड, आप लोग चाहते हो कि कंपनी रिस्पॉन्ड करे, then this is the right time to invest, तो यहाँ पे आप लोग काम कर सकते हो। और दूसरा रीजन है, मैं इसको बुलिश ट्रेंड क्यों बोल रहा हूँ कि यहाँ पे जितना ग्रीन कैंडल बना हुआ है, इसको तो ब्रेकआउट किया हुआ है, ये वाला जो लेवल था 356 का, उसको तो अच्छा खासा ब्रेक किया हुआ है। तो यहाँ से जो मूवमेंट दिया है आपका 393 तक। इसके साथ वॉल्यूम सपोर्ट में है, जितना ग्रीन कैंडल बना हुआ है उसके साथ वॉल्यूम अच्छा खासा सपोर्ट में है, तो उसको उछाल इसीलिए दिखाया हुआ है और इसको क्रॉस करने के लिए उतना ज़्यादा उसको मुश्किल नहीं होगा। और क्रॉस करने के बाद नेक्स्ट लेवल भी ये तोड़ेगा जो कि 430 का है, उसके बाद ये 450 का लेवल भी आराम से टच कर सकती है। तो फॉर द शॉर्ट टर्म आप लोग का एक पचास रुपये का, साठ रुपये के आसपास का एक उछाल दिखा सकते हैं। लगभग आप लोग बोल सकते हो कि फिफ्टीन परसेंट के आसपास का उछाल यहाँ पे दिखा सकता है for the short term, correct. तो ये था हम लोग का प्राइस रेंज। और यहाँ पे कोई भी डाइवर्जेंस नहीं बना हुआ था तो इसका चार्ट मैं सामने नहीं लाया हूँ बिकॉज वहाँ से कोई भी कंक्लूजन नहीं निकल सकता है। और यहाँ पे जो आ, हम लोग का है आ, इसका कोरिलेशन कोफिशिएंट विद निफ्टी, वो निकल के आता है माइनस जीरो पॉइंट फोर थ्री। तो निफ्टी कहीं पे भी भाग जाए, नीचे गिरे ऊपर चढ़े, कोई बात नहीं, BPCL को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, वो अपने हिसाब से यहाँ पे काम करेगा। तो उस हिसाब से देखा जाए तो आप लोग को यहाँ पे एक अच्छा खासा उछाल भी दिखा सकता है, गिरावट भी दिखा सकता है, बट निफ्टी के साथ कोई रिलेशन नहीं रहेगा। तो कभी भी इसके ऊपर एनालिसिस करते हो तो स्टैंडर्ड बेसिस में करना ज़्यादा अच्छा रहेगा निफ्टी के साथ ना मिला के, राइट। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा जो कि हम लोग का कंफर्मेशन देता है, हम लोग को कॉन्फिडेंस लाता है हम लोग का एनालिसिस में, that is your Heikin Ashi and stochastic RSI का एक कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा वन डे के चार्ट के हिसाब से पूरा एकदम ओवरबोर्ड जोन में चल रहा है अच्छा खासा, राइट। यहाँ पे कोई भी अभी तक सेलिंग सिग्नल नहीं आया हुआ है, तो सेलिंग सिग्नल जब तक नहीं आया हुआ है तो हम लोग यहाँ पे कोई भी गिरावट का नज़र नहीं देख सकते। यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका था, यहाँ पे जैसे कि चार रेड कैंडल बना हुआ था और ये ऑलरेडी आप लोग देखोगे कि आ, मतलब ओवरबोर्ड जोन में ही भी था, तो यहाँ पे गिरावट दिखाया दिखाना था लेकिन यहाँ पे दिखाया नहीं, राइट। तो यहाँ पे जो फोर्स है ऑलरेडी यहाँ पे ऑलरेडी भी है और यहाँ पे कोई भी आ, बात में गिरावट नहीं नज़र आ रहा है, राइट। और यहाँ पे वन वीक के ऊपर बात किया जाए, ओवरबोर्ड ओवरसोल्ड जोन से ही ओवरबोर्ड जोन में जाने के लिए बिल्कुल कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे अच्छा खासा ग्रीन भी बना हुआ है और नीचे की तरफ जो ओवरबोर्ड जोन में ओवर सॉरी ओवरसोल्ड जोन में था तो ग्रीन दो ग्रीन कैंडल मतलब यहाँ पे मिड टर्म में एक अच्छा खासा उछाल दिखा सकता है, ये तो बिल्कुल भी कंफर्मेशन हो जा रहा है। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे एक, एक मिड रेंज के अंदर था, तो यहाँ पे अभी के लिए कोई भी कंक्लूजन नहीं निकाल सकते, लेकिन कोई भी सेलिंग और बाइंग सिग्नल अभी तक नहीं आया हुआ है लास्ट दो महीना के ऊपर बात किया जाए। लेकिन अभी अगर बात किया जाए जून, जुलाई और अगस्त में यहाँ पे जो तीन ग्रीन कैंडल बना हुआ था तो उसको हिसाब से एक अच्छा खासा उछाल दिखा सकता था, बट स्टिल नहीं दिखाया हुआ है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एक भारी उछाल जो कि बहुत जल्दी आने वाली है फॉर द लॉन्ग टर्म. तो यहाँ पे उतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट पर्पज में एक stock को बिल्कुल ही मत लेना चाहिए। इसका जब भी इसका अपॉर्चुनिटी बनता है तभी भी हम लोग इन्वेस्ट करके यहाँ से निकल जाना ज़्यादा सही रहेगा। वो ऐसा ही stock है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का stock है, तो यहाँ पे पंपिंग तो होती ही रहती है फंडिंग, तो उस हिसाब से आप लोग को अपॉर्चुनिटी ढूंढना चाहिए, जैसे कि अभी हम लोग इस Video में बात किए हैं।
तो ये था हम लोग का फंडामेंटल और Technical Analysis. कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट्स में ज़रूर बताना। कोई भी दिक्कत हो वो भी पूछ सकते हो। और इसका जो प्राइस रेंज के ऊपर बात किया तो उसको भी आप लोग देख के अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन ले सकते हो। तो आपका अपना, अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल रखिए। अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.